तो दोस्तों आज सिक्स अगस्त 2023, कल सेवेंथ अगस्त मंडे से एक नया ट्रेडिंग वीक शुरू होने जा रहा है। तो बात करेंगे इस Video पे कुछ इंपॉर्टेंट सेक्टर्स के ऊपर, कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर। कल जैसे ही बाजार ओपन होगा शार्प नौ बज के पंद्रह मिनट पे आपका कड़ी नज़र होना चाहिए ये सारे इंपॉर्टेंट सेक्टर्स के ऊपर भी, ये सारे इंपॉर्टेंट शेयर्स के ऊपर भी। इनमें से दोस्तों दो तीन कंपनी के शेयर में कल मोस्ट प्रॉब्ली करेक्शन होने का यानी गिरावट होने का बहुत ज़्यादा चांस है। उसके पीछे क्या रीज़न है, चलिए एक एक करके डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम जो तीन इंपॉर्टेंट कंपनी के शेयर डिस्कस करेंगे इसके अंदर मोस्ट प्रॉब्ली कल गिरावट होने का चांस है। अब देखिए मार्केट में हंड्रेड परसेंट गारंटीड तो कुछ भी नहीं है, बट जो सारे डेटा, जो सारे न्यूज़ निकल के आया जिसके ऊपर बेस करके मैं आपको बोल रहा हूँ, पहले जो तीन कंपनी है इसके अंदर कल गिरावट होने का चांस है। तो चलिए एक एक करके डिस्कशन शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कंपनी का नाम है दिव्यानी इंटरनेशनल लिमिटेड। आज से लगभग एक डेढ़ साल पहले ही बाजार पे लिस्ट हुआ था। लास्ट डे शेयर क्लोजिंग दिया दो परसेंट नीचे आके। एक्चुअली बात यह है कि फ्राइडे के दिन जब बाजार क्लोज हो गया था उसके बाद कंपनी का क्वार्टर वन का नंबर आउट हुआ और इस बार दोस्तों कंपनी ने लिटरली सबको शॉक्ड कर दिया। भले ही रेवेन्यू के अंदर हमें जंप देखने को मिला, but company at the end loss book किया, जहाँ पे कंपनी का क्वार्टर वन 2022 पे भी हमने देखा था प्रॉफिट जनरेट किया था, इवन लास्ट क्वार्टर में भी कंपनी प्रॉफिट जनरेट किया था, बट इस बार अनफॉर्चुनेटली कंपनी लॉस बुक किया। तो हो सकता है कि कल बाजार ओपन होने के साथ साथ शेयर में और थोड़ा आपको करेक्शन देखने को मिल सकता है। ठीक सेम टू सेम दोस्तों दिव्यानी इंटरनेशनल की तरह भारत डायनामिक लिमिटेड यानी बीडीएल डिफेंस सेक्टर का एक दिग्गज कंपनी। अब बात यह है बीडीएल का भी रिजल्ट कल आ, मतलब फ्राइडे के दिन हमने देखा था आउट हुआ था और इस बार भी बीडीएल का रिजल्ट में कोई खास हमें आ, मतलब अच्छा खासा जंप वगैरह में देखने को नहीं मिला। ऑलमोस्ट यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे बोले या ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बोले तो यहाँ पे काफ़ी हद तक गिरावट देखने को मिला। और जैसे कि आपको मालूम है डिफेंस सेक्टर का एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपनी है भारत डायनामिक लिमिटेड, तो इसके ऊपर भी कल दोस्तों आपका नज़र जरूर होना चाहिए। तो मोस्ट प्रॉब्ली कल शेयर के अंदर करेक्शन होना यहाँ पे हो सकता है, ठीक है। बीडीएल के बाद दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा Edelweiss financial service limited, जो कि एक रेटिंग एजेंसी कंपनी है, साथ ही साथ जो कि एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी भी है। तो इनके तरफ से दोस्तों आ, कल हमने देखा था कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट आउट हुआ था कल, मतलब सैटरडे, और कहीं ना कहीं दोस्तों उसका इंपैक्ट अभी तक देखने को नहीं मिला। लास्ट डे हो सकते शेयर में ऑलमोस्ट दो परसेंट के आसपास गिरावट में क्लोजिंग जरूर दिया, बट आगे भी दोस्तों शेयर, शेयर के अंदर आपको करेक्शन देखने को मिल सकता है, क्योंकि कंपनी का रिजल्ट दोस्तों इस बार कुछ खास नहीं आया। ओवरऑल अगर हम बात करें पैट, यानी यहाँ पे आप देख सकते हो यानी प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, यहाँ पे भी हमें डिक्लाइन देखने को मिला, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी हमें डिक्लाइन देखने को मिला। यानी ओवरऑल बात करें ये जो तीन कंपनी का शेयर मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ मोस्ट प्रॉब्ली इसके अंदर कल करेक्शन हो सकता है, पॉसिबल चांस है। एडलविच फाइनेंशियल, भारत डायनेमिक अगर नहीं हुआ तो अच्छी बात है, बट होने का भी चांस है, और दिव्यानी इंटरनेशनल। तो ये तीन कंपनी के शेयर डेफिनेटली आपका नज़र होना चाहिए। अब बात करेंगे जो चौथे शेयर है हमारी लिस्ट में, इसका रिजल्ट बहुत अच्छा आया, एफएल इंडिया लिमिटेड। कल दोस्तों मैं आपके साथ शेयर भी किया था, याद करके देखिए कल सैटरडे के दिन एफएल इंडिया का कल रिजल्ट आउट हुआ था, क्योंकि कल सैटरडे का पर्पस बाजार क्लोज था तो इसका इंपैक्ट हमें आज देखने को नहीं मिला।
देखने को मिलेगा कल सोमवार के दिन जैसे बाजार ओपन होगा। तो इसके ऊपर भी आपका खास नज़र होना चाहिए। ऑब्वियसली कंपनी का रिजल्ट काफ़ी अच्छा आया। एफएल इंडिया के बाद दोस्तों बात करेंगे बैंक ऑफ बड़ौदा। इस बार दोस्तों बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट बैंक ने प्रेजेंट किया। मैं आपको थोड़ा सा हाईलाइट दिखा के रखना चाहता हूँ, अगर यहाँ पे मिल गया तो अच्छी बात है। हाँ, ये देखिए, बैंक ने almost 87.7% year on year basis पर हमें ग्रोथ देखने को मिला। उसके साथ साथ बैंक का जो एनपीए का परसेंटेज है यानी नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, चाहे नेट एनपीए की बात करें या ग्रॉस एनपीए की बात करें, बहुत ज़्यादा ड्रॉप डाउन इस बार देखने को मिला। तो पॉसिबल चांस है कि इस शेयर के अंदर तेज़ी देखने को मिले, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करेंगे दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट कंपनी सीडीएसएल। तो सीडीएसएल का भी हमने देखा कल की डेट पे रिजल्ट आउट हुआ था और सीडीएसएल का रिजल्ट भी इस बार काफ़ी अच्छा गया और हो सकता है कि इस बार सीडीएसएल की शेयर में भी तेज़ी देखने को मिले, क्योंकि बीच में हमने देखा था कि क्वार्टर वन पे जो एफआईएस का लगातार खरीदारी देखने को मिला, साथ ही साथ जो बहुत सारे न्यू यूज़र होता है ना, मतलब जो रिटेल इन्वेस्टर्स आप और हम जैसे बहुत सारे ऐसे रिटेल इन्वेस्टर्स मार्केट को ज्वाइन किया, तो जिस वजह से कंपनी का जो बिजनेस है वो कंप्लीटली डिपेंड करती है ये सारी चीज़ के ऊपर, क्योंकि आपके पास जो, जो भी सर्विसिंग आता है, मतलब जो भी एसएमएस वगैरह आता है या जो भी मेल वगैरह आता है वो सीडीएसएल की तरफ से ही आता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं कंपनी इस बार काफ़ी अच्छा परफॉर्म करने के कारण हो सकता है आपको कल सोमवार ओपन होने के बाद शेयर के अंदर तेज़ी देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे दोस्तों मैसेस बेक्टस फूड। बहुत शानदार कंपनी, आज से लगभग कुछ टाइम पहले, मतलब कुछ साल पहले, डेढ़ दो साल पहले बाजार में लिस्ट हुआ था। शुरू शुरू में कुछ खास रिटर्न तो नहीं दे पाया, बट लास्ट एक साल में पैसा ऑलमोस्ट ढाई गुना के ऊपर कर दिया और बहुत ही शानदार कंसिस्टेंट वे में ये शेयर रिटर्न दिया। कल दोस्तों इस कंपनी यानी बेक्टर फूड का भी रिजल्ट आउट हुआ, इस बार भी सब सबको चौंका के रख दिया, बहुत अच्छा रिजल्ट कंपनी द्वारा प्रेजेंट किया, तो जिस वजह से इसके ऊपर भी आपका नज़र जरूर होना चाहिए। बेक्टर फूड के बाद मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। अब देखिए स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का रिजल्ट तो पहले ही हमें देखने को मिल गया था, आया था मतलब उसी दिन, ठीक है, अब, अ, मतलब फ्राइडे के दिन ड्यूरिंग मार्केट पे। अब बात ऐसा है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का रिजल्ट इस बार काफ़ी अच्छा आया, काफ़ी अच्छा मतलब बहुत ही अच्छा आया। उसके बावजूद भी शेयर में तीन सा-, अ, तीन परसेंट के अराउंड हमें क्रैश देखने को मिला, गिरावट देखने को मिला। तो हो सकता है कि कल देखिए, क्योंकि एकदम इंस्टेंटली इम्पैक्ट देखने को मिला वो अलग बात है, बात यह है कि कल सुबह सुबह, अ, जब यहाँ पे रेटिंग एजेंसी कंपनी इसके ऊपर रेट करेगा, मतलब रेटिंग देगा, टारगेट प्राइस देगा, उसके ऊपर भी कहने के दोस्तों बहुत कुछ यहाँ पे डिपेंड होगा, यानी रिफ्लेक्ट करेगा शेयर प्राइस मूवमेंट। तो इसके ऊपर भी आपका नज़र जरूर होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम बात करें एल्कल अमाइंस, तो यहाँ पे अभी कुछ इंपॉर्टेंट शेयर्स की बात करेंगे जो कि कल यानी सात तारीख को अपना क्वार्टरली रिजल्ट प्रेजेंट करेगा। इसको छोड़कर और भी बहुत सारे कंपनी है, ठीक है, सारे यहाँ पे दिखाऊंगा तो काफ़ी लंबा हो जाएगा लिस्ट। तो देखिए एल्कल अमाइंस जो कि कल सात तारीख को रिजल्ट आउट होगा, केमिकल सेक्टर का और एक शानदार कंपनी, तो इसके ऊपर भी आपका नज़र होना चाहिए। उसके साथ साथ Tata chemical same to same दोस्तों कल सात तारीख को टाटा केमिकल का भी रिजल्ट आउट होगा। इसको छोड़कर और भी बहुत सारी कंपनी जैसे कि पॉलिसी बाजार हो गया, ठीक है, ऐसे बहुत सारी कंपनी। तो जितने भी कंपनीज है ऑलमोस्ट जो बड़े कंपनीज है, थोड़ा पॉपुलर टाइप की कंपनी है, उस, उसका अपडेट मैं आपको कल, अ, एक वीडियो में दे दूंगा, जैसे कि हर टाइम आपको देता हूँ। नेक्स्ट हम बात करेंगे कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट शेयर्स जैसे कि विप्रो लिमिटेड, उसके साथ साथ entire IT sector. Entire IT sector इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि फ्राइडे नाइट को क्या हुआ था, फर्स्ट हाफ में तो नैस्डैक एकदम से पॉजिटिव में चल रहा था, बट सेकेंड हाफ में जॉब डेटा रिलीज होने के बाद एकदम से करेक्शन देखने को मिला। तो विप्रो लिमिटेड की शेयर के अंदर भी आपको नज़र होना चाहिए। तो ये जो मैं आपको सामने दिखा रहा हूँ ये विप्रो लिमिटेड एडीआर, यहाँ पे तो दोस्तों यूएस मार्केट में काफ़ी पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया, तो इसके ऊपर भी आपका नज़र होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों मैं आपको बोलूँगा HDFC Bank limited, जो कि आज की डेट पे दोस्तों निफ्टी फिफ्टी का इंडिविजुअल शेयर्स की बात करें सबसे ज़्यादा हाईएस्ट बन चुका है, मतलब रिलायंस को पीछे कर दिया। रिलायंस आज की डेट में सेकंड पोजीशन पे, जो कि आगे हम दिखाएंगे आपको फुल जो पीडीएफ एकदम न्यू जो अपडेटेड पीडीएफ है वो मैं आपको दिखाऊंगा। तो HDFC Bank की शेयर के ऊपर भी आपको नज़र होना चाहिए, इसको वेटेज सबसे ज़्यादा है आज की डेट पे। वेदांता लिमिटेड, वेदांता मतलब यहाँ पे वेदांता की बात करें तो लास्ट दो दिन पे आपको तो मालूम होगा स्टेक सेल करने के कारण लगातार ड्रॉप हुआ था, थर्सडे भी ड्रॉप हुआ, फ्राइडे भी ड्रॉप हुआ, तो डेफिनेटली इसको भी आपका नज़र होना चाहिए। लास्ट एंड फाइनल शेयर दोस्तों रिलायंस इंडस्ट्री के ऊपर बहुत सारे इंपॉर्टेंट अपडेट है, आगे भी हम डिस्कस करेंगे। आगे कंपनी का एजीएम है, एनुअल जनरल मीटिंग, साथ ही साथ वो जो न्यू कंपनी है मतलब जो जियो फाइनेंशियल जेएफएसएल का शेयर कब लिस्ट होगा उसके बारे में आपको मालूम पड़ेगा। तो डेफिनेटली रिलायंस इंडस्ट्री की शेयर के ऊपर भी आपका नज़र होना चाहिए कल की डेट पे, यानी सात तारीख को। अब चलिए दोस्तों मैं आपको कुछ ग्रुप ऑफ शेयर्स के ऊपर लेके चलता हूँ। वहाँ पे ज्वाइन कर लिया निफ्टी फिफ्टी की जो वेटेज की रिपोर्ट के ऊपर शुरुआत करेंगे, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। तो अभी अभी मैं आपको क्या बोला था कि एकदम लेटेस्ट अपडेटेड यहाँ पे वेटेज का रिपोर्ट है, यहाँ पे आप देख सकते हो थर्टी फर्स्ट जुलाई जो कि एकदम से आ, मतलब अपडेट हुआ। तो जैसे कि आपको मालूम है कि इसके भीतर हमने H D F C, H D F C bank का मर्जर देखने को मिला था। उसके पहले की बात करें, मतलब इसके पहले की बात करें जून के जो अपडेट है उसके अकॉर्डिंग हमने देखा रिलायंस इंडस्ट्री का वेटेज सबसे ज़्यादा था। अभी क्योंकि एच डी एफ सी और HDFC Bank का मर्ज हो चुका है तो इसका जो एक single entity HDFC Bank के नाम करके इसका वेटेज इसमें मतलब निफ्टी फिफ्टी में सबसे ज़्यादा हो चुका है, कितना 14.10%। तो आप समझ सकते हो कितना ज़्यादा वेटेज है। रिलायंस इंडस्ट्री आज की डेट पे दूसरे पोजीशन पे है, 9.87% की वेटेज लगे। आईसीआईसीआई बैंक तीन, अ, मतलब तीसरे नंबर पे, तो ऑब्वियसली ये जो तीन, अ, बैंक्स मतलब तीन बैंक्स एंड कंपनीज है इसको पता आपका खास नज़र होना चाहिए। उसको छोड़ के और भी बहुत सारे कंपनी है उसके बाद, जैसे कि Infosys limited, ITC limited, Tata consultancy, Larsen and Toubro, Kotak Mahindra bank, Axis bank. अभी दोस्तों इस लिस्ट में क्योंकि एच डी एफ सी बाहर पहुंच चुका है तो जिस वजह से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को जगह मिल गया, ठीक है। Otherwise State Bank of India बाहर ही था। तो ये जो टॉप टेन है इसके ऊपर आपका नज़र होना चाहिए। और उसके साथ साथ अगर हम बात करें फाइनेंशियल सर्विस सेक्टर जो कि सबसे ज़्यादा हाईएस्ट मतलब वेटेज वाला सेक्टर्स है, सेक्टर वाइज बात करें तो इसको भी आपका नज़र होना चाहिए। और उसके साथ साथ IT sector जो कि सेकेंड वेटेज वाला सेक्टर है। बाकी दोस्तों अगर आपका कोई डाउट है आप मुझे कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक ले टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।